जीवन के हर मोड पर कठिनाईउं से आपका सामना होगा अगर आप उन कठिनाईउं से लड़ने के लिए मांसिक रूप से मजबूत होना चाहते हैं तो अपने दिमाग को प्रेरित करने वाले विचारों से सिंचिये यदि आप उंचाई पर पहुँचना चाहते हैं तो आपको हर उन विचारों और बातों से हलका होना होगा जो आपको भारी कर देते हैं हमेशा इस बात को याद रखिएगा कि जीवन की सबसे बड़ी खुशी उस काम को करने में है जिसे आपका दिल करने के लिए इजाज़त दे वरना उस काम को हाथ मत लगाईएगा जिसे आपका दिल करना ही न चाहे अगर आपसे कोई कहे कि यह काम तुम से नहीं हो सकता तो उसका सीधा सीधा यही मतलब होता है कि इस काम को तुम्हारे सिवाए कोई और नहीं कर सकता अगर आप किसी के एहसांतले नहीं रहना चाहते हैं तो आप दिल और दिमाग से इतने मजबूत बनिये कि आपको कोई भी किसी तरह मुसीबत हिला ना सके आप डटकर खड्डेन रहे तब तक जब तक मुसीबत टल ना जाए तो आज से आप यह मान लिजिए कि हमारे और कठिनाईयों के बीच में जो जंग होता है इसी बीच कठिनाई के गर्भ से अवसर पैदा होता है यदि आपको इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं तो लोगों इस बात से भी फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या करते हैं नामुम्किन कुछ भी नहीं है हम वह सब कर सकते हैं जो हम सोच सकते हैं और वह सब सोच सकते हैं जो हमने कभी नहीं सोचा कि कि सब कुछ संभव है अगर आपने सफर शुरू कर ही दिया है तो बीच रास्ते से लौटने का कोई फाइदा नहीं होगा क्योंकि वापस आने में जितनी दूरी तै होगी क्या पता मन्जिल उससे भी पास हो मन्जिल उन्ही को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है पंक से कुछ नहीं होता होसलों से उडान होती है होसले बुलंद कर रास्तों पर चल दे तुझे तेरा मुकाम मिल जाएगा बढ़कर अकेला तुप पहल कर देखकर तुझको काफिला खुद बन जाएगा सफर में मुश्किलें आई तो हिम्मत और बढ़ती है अगर कोई रास्ता रोके तो जुर्रत और बढ़ती है अगर बिकने पर आ जाओ तो घट जाता है दम अकसर ना बिकने का इरादा हो तो कीमत और बढ़ती है चेहरे तो समय के साथ सब बदल लेते है लेकिन हालतों को बदलने वाला ही हालातों की बात करता है सभी के जिन्दगी में उतार चड़ाव लगा रहता है कोई काम कभी बिगड जाता है तो कभी अच्छा बहुत अच्छा हो जाता है साफ शब्दों में कहा जाए तो हर दिन एक जैसा नहीं होता है इसलिए ज्यादा शिकायत करने निराश होने हार मानकर से बना काम भी बिगड जाता है कोशिश करनी चाहिए कि जो मिले उसमें खुश रहे और हर दिन अच्छा करने की कोशिश करे